Hello everyone, welcome to your own channel Genius Classes Anirudh. आज हम करने वाले हैं बहुत ही ज़्यादा important chapter of ICSE class 10th, chapter number 3, share and dividends. ठीक है, वन शॉट पे होने वाला है सेशन 2024 एंड 25 हम दोबारा से करा रहे हैं, पूरा फ्रेश स्टार्ट कर रहे हैं और इसको दोबारा से रीस्टार्ट कर रहे हैं, है ना। तो icse class 10 का मैथमेटिक्स मैं पूरा कराने वाला हूँ, तो पूरा साल आपको टेंशन नहीं लेनी मैथ्स के लिए, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। तो what is basically and share and dividend. तो share and dividends को समझाने के लिए ये अभी देखिए बहुत सारी अभी आपको डेफिनेशन भी देखनी पड़ेगी, बट इससे पहले, इससे पहले मैं थोड़ा सा आपको ना कुछ आइडिया दे देता हूँ। एक बार आइडिया आपको अच्छे से मिल जाए तो आपको टेंशन नहीं होने वाली, ठीक है। तो सबसे पहले, सबसे पहला काम, अगर मैं एस एन डी बोल रहा हूँ, एस एन डी बोले तो share and dividends, ठीक है, क्योंकि मैं बहुत स्पेलिंग मिस्टेक कर देता हूँ, मैं थोड़ा भूल जाता हूँ, है ना, चीज़ों को, ठीक है, बहुत बढ़िया। तो अब एस एन डी की बात अगर मैं कर रहा हूँ, एस एन डी की अगर मैं बात कर रहा हूँ, तो सबसे पहले शेयर्स क्या होते हैं सर, ठीक है। अब अगर मैं शेयर्स की बात करता हूँ, शेयर्स की बात करता हूँ, शेयर्स को मैं बताऊंगा आपको, है ना, कि शेयर्स क्या होता है, कैसे होता है, क्यों होता है, किस लिए होता है, डिविडेंड क्या होता है, कैसे होता है, क्यों होता है, किस लिए होता है, वो सब मैं बताऊंगा। सबसे पहले कुछ कुछ टेक्निकल बातें हम सीख लेते हैं, उसके बाद मैं सेशन पे आऊँगा, ठीक है। बहुत बढ़िया। मान के चलो, मान के चलो अभी आपने देखा होगा कि मैं ग्रो ऐप यूज़ कर रहा हूँ, है ना, ठीक है, आपने देखा होगा। फिर आप अपस्टॉक्स यूज़ करते हैं, तो ये क्या होता है, शेयर मार्केट के कुछ एप्लीकेशंस है, है ना। तो जितने भी बहुत सारे एप्लीकेशंस होते हैं शेयर मार्केट पे, तो आप देख पा रहे होंगे कि हम वहाँ से शेयर्स खरीद सकते हैं, बाय कर सकते हैं, सेल कर सकते हैं, ठीक है। बट ये सर सारा चोचला है क्या चीज़, बहुत ही गजब की चीज़ है ये, ठीक है। बट इससे पहले आप एक टेक्निकल चीज़ समझ लीजिए, ठीक है। अभी शेयर्स क्या होता है, मैं आपको सारी चीज़ पूरी कहानी बताऊंगा, ठीक है। तो सबसे पहले हम इसकी कहानी देखेंगे, उसके बाद हम इस पे आएंगे कि ये सारी चीज़ें क्या है। मान के चलो, मान के चलो, अब मैं आपको शेयर्स की कहानी बताता हूँ। मान के चलो कि कंपनी है और एक कंपनी का नाम लेते हैं, हम्म, मान के चलो Genius Classes, तो Genius Classes एक कंपनी है, है ना। वैसे तो मैं रजिस्टर्ड नहीं हूँ, बट मान के चलो Genius Classes एक कंपनी है, ठीक है। और मुझे ना, मुझे ना पैसा चाहिए। क्या चाहिए मुझे? पैसा। पैसा तो सभी को चाहिए सर, है ना। तो मुझे मान के चलो कितना पैसा चाहिए, one ten hundred thousand ten thousand lakh, मुझे एक लाख रुपए चाहिए भाई, ठीक है। मुझे कितना लाख चाहिए? एक लाख रुपए चाहिए, मान के चलो, ठीक है। मान के चलो मुझे एक लाख रुपए चाहिए, तो मैं क्या करूँगा, अपनी कंपनी को रजिस्टर करूँगा और स्टॉक मार्केट पे उसको रजिस्टर्ड करके, और अगर मेरी कंपनी बिल्कुल गाइडलाइंस को फॉलो कर रही है तो मैं अपने स्टॉक्स या अपने शेयर्स मार्केट में उतार सकता हूँ। इसका बहुत बड़ा प्रोसेस होता है। बस एक सिंपल सी चीज़ देखो कि भाई Genius Classes एक कंपनी है और मुझे एक लाख रुपए की ज़रूरत थी, तो मैंने क्या बोला, मैंने अपने, मैंने अपने, मैंने अपने टेन थाउजेंड शेयर्स मार्केट पे उतार दिए। मैंने क्या बोला, अपने दस हजार शेयर्स मार्केट पे उतार दिए, ठीक है, सिंपल, कोई इशू नहीं, बहुत बढ़िया। अच्छा, मैंने पर शेयर, पर शेयर, मैंने हर शेयर, मतलब हर पर शेयर का कॉस्ट जो है वो कितना रुपए रखा, दस रुपए रखा। मैंने बोला भाई एक शेयर की कॉस्ट जो है ना वो दस रुपए, बट जब मैं अपनी कंपनी के शेयर मार्केट पे उतार रहा हूँ, ठीक है, जब मैं अपनी कंपनी के शेयर मार्केट में उतारता हूँ ना, तो वो एक फेस वैल्यू पे उतरता है। क्या बोला मैंने, वो एक फेस वैल्यू पे उतरता है। और ये जो फेस वैल्यू होती है ना, ये हमेशा फिक्स रहती है। क्या रहती है? फिक्स रहती है, कभी चेंज नहीं होती। मैंने क्या बोला, जो फेस वैल्यू रहती है वो हमेशा फिक्स रहती है, वो कभी चेंज नहीं होती। तो मैंने क्या किया, Genius Classes को एक लाख रुपए की ज़रूरत थी, तो मैंने अपने ह-, दस हज़ार शेयर्स मार्केट में उतार दिए और मैंने बोला भाई मेरी कंपनी जो है ना भाई वो अब सबकी हो जाएगी। अब देखो मान के चलो मैंने क्या किया, मैंने क्या किया, मैंने दस हज़ार शेयर्स मार्केट पे उतारे, मतलब अपनी कंपनी का थर्टी परसेंट, अपनी कंपनी का थर्टी परसेंट मैंने मार्केट पे उतार दिया। मतलब अब जो भी मेरे शेयर खरीदेगा ना वो Genius Classes, Genius Classes का मालिक हो सकता है, है ना। मालिक मतलब बोले तो भाई Genius Classes का शेयर होल्डर हो सकता है वो, है ना। अब मेरे पे, अब देखो सेवेंटी परसेंट शेयर मेरे पे है और थर्टी परसेंट शेयर मैंने मार्केट पे उतार दिए, ठीक है। तो अब जो भी क्लासेस Genius Classes का शेयर खरीदेगा तो वो भी ऑ-, ऑटोमेटिकली एक मालिक ही हो गया, है ना। समझ पा रहे हो, समझ पा रहे हो? मतलब मैं मालिक था यहाँ पे Genius Classes का, और मैंने, मेरे पे कितनी, मेरे पे अभी हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड परसेंट इक्विटी थी अपनी कंपनी का, बट मैंने अब यहाँ पे अपने आप को सेवेंटी परसेंट रख दिया और मार्केट में मैंने तीस परसेंट इसको उतार दिया शेयर मार्केट पे। अब यहाँ से जितने भी बंदे इस कंपनी के शेयर खरीदेंगे वो सारे सारे क्या हो गए, इस कंपनी के शेयर होल्डर्स हो गए, शेयर्स होल्डर्स, ठीक है, वो सब क्या हो गए, शेयर होल्डर्स हो गए। और जब ये कंपनी के शेयर होल्डर है तो ये मालिक, ये जो है ये इस कंपनी के Genius Classes के भी मालिक हो गए हैं, मतलब मालिकाना अधिकार है इनका, समझ पा रहे हो? तो आप ये चीज़ देख पा रहे होंगे कि कभी भी कोई भी कंपनी, अ, का जो मालिक होता है वो कभी भी पूरे शेयर्स नहीं उतारता, बस कुछ परसेंट के शेयर्स उतारता है। तो मेरे ख्याल से यहाँ तक तो आप समझ गए होंगे। तो ये मालिकाना हक समझ गए, शेयर होल्डर्स क्या होता है, बहुत बढ़िया, यहाँ तक हम समझ चुके हैं। मैं धीरे धीरे करके आपको ये चीज़ें, सारी चीज़ें, लॉजिकल चीज़ें बताता रहूँगा, ठीक है। तो भैया मालिक साहब को अभी हटा देते हैं यहाँ से, बहुत बढ़िया, ठीक है। तो यहाँ तक मैंने आपको बोला कि भाई मुझे एक लाख रुपए की ज़रूरत थी और मैंने कंपनी के दस हज़ार शेयर्स कंपनी, अ, मार्केट में उतार दिए और पर शेयर की कॉस्ट मैंने दस रुपये रखी। तो जो कंपनी डिसाइड करती है, एक फेस वैल्यू डिसाइड करती है कंपनी, ठीक है, वो मार्केट में उतारने से पहले एक फेस वैल्यू डिसाइड करती है और वो फेस वैल्यू हमेशा का हमेशा फिक्स रहता है, ठीक है, वो ऐसा नहीं फ्लक्चुएट नहीं करता, वो फिक्स ही रहेगा भाई। तो यहाँ तक समझ में आया कि नहीं आया ये बताइए। बहुत बढ़िया, तो इस, इस चीज़ को आप बहुत अच्छे से समझ गए होंगे। अब मैं आपको एक और चीज़ बता देता हूँ। तो आपने ये चीज़ सब चीज़ देख ली कि शेयर्स क्या होता है, ठीक है। अब आपने फेस वैल्यू भी देख लिया। फेस वैल्यू को मैं क्या बोलता हूँ, इस फेस वैल्यू को मैं बोलता हूँ नॉमिनल वैल्यू, ठीक है, नॉमिनल, नॉमिनल वैल्यू भी बोलता हूँ। इस फेस वैल्यू को मैं नॉमिनल वैल्यू भी बोलता हूँ। तो मैं लिखता रहूँगा, आप भी लिखते रहिए, फेस वैल्यू और नॉमिनल वैल्यू। बहुत बढ़िया, face value and nominal value जो जब हम कंपनी में शेयर्स उतारते हैं तो ये फर्स्ट पैसा होता है जो कंपनी डिसाइड करती है कि भैया इसका फेस वैल्यू इतना रहना चाहिए, हम नहीं डिसाइड करते, कंपनी डिसाइड करती है ना। तो फेस वैल्यू और नॉमिनल वैल्यू क्या होती है, फिक्स्ड होती है, ये कभी भी, कभी भी चेंज नहीं होती, ठीक है। एक होती है नॉमिनल और फेस वैल्यू और एक होती है मार्केट वैल्यू। मार्केट वैल्यू यहाँ तक समझ में आया। अच्छा, मार्केट वैल्यू जो है ये फिक्स्ड नहीं होती, it is not fixed, ये फिक्स नहीं होती, ये फ्लक्चुएट करती है, कभी बढ़ती है, कभी बढ़ती है, कभी गिरती है। मतलब कभी बढ़ भी सकती है, कभी गिर भी सकती है। मान के चलो कि भाई Genius Classes के नाम सुन के बहुत लोग आ गए, भाई हमने पैसा लगाना है भाई इस पे, और बहुत सारे लोगों ने पैसा लगा दिया, तो भैया मार्केट वैल्यू इसकी बढ़ जाएगी। समझ पा रहे हो, मार्केट वैल्यू इसकी बढ़ जाएगी, मतलब शेयर महँगा हो गया हमारा, दस रुपये का शेयर मान के चलो वो पच्चीस रुपये का हो गया, तो भैया जितने भी मेरे, जितने भी मेरे शेयर होल्डर्स थे उनको तो फ़ायदा हो गया, उन्होंने तो दस रुपये में ख़रीदा था और अब वो पच्चीस रुपये का हो गया, तो मार्केट वैल्यू बढ़ गई उसकी। और मान के चलो बहुत सारे शेयर्स बहुत लोगों ने नहीं लिए तो उसकी मार्केट वैल्यू गिर गई, है ना। तो जब भी, जब भी एक और चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, जब face value, face value, face value जब नॉमिनल वैल्यू या फेस वैल्यू जब नॉमिनल वैल्यू के बराबर हो जाए, है ना, या मैं बोल सकता हूँ फेस वैल्यू बोलो तो जब मार्केट वैल्यू, फेस वैल्यू कह रहा हूँ, जब मार्केट वैल्यू, मार्केट की जो मार्केट की वैल्यू है वो जब फेस वैल्यू के बराबर हो जाए तो मैं इसको बोलूँगा, इसको मैं बोलूँगा एट पार, एट पार, ठीक है। जब मार्केट वैल्यू जो है वो फेस वैल्यू के बराबर हो जाती है तो मैं बोलूँगा एट पार है, मतलब ना तो मैं नुकसान में हूँ ना तो मैं फ़ायदे में हूँ, ठीक है। अच्छा, जब मार्केट वैल्यू बढ़ जाए, जब मार्केट वैल्यू बढ़ जाए फेस वैल्यू से, मतलब मार्केट वैल्यू फेस वैल्यू से ज़्यादा हो जाए, तो मैं इसमें क्या बोलूँगा कि मैं किसमें हूँ, एट प्रीमियम में हूँ, एट प्रीमियम और अबव पार। यहाँ तक क्लियर है। अच्छा, जब मार्केट वैल्यू, जब मार्केट वैल्यू कम हो जाए फेस वैल्यू से तो मैं बोलूँगा बिलो पार। क्या बोलूँगा, बिलो पार, और मैं उसको बोलूँगा एट डिस्काउंट। क्या बोलूँगा, एट डिस्काउंट। यहाँ तक क्लियर है? तो यहाँ तक आपको बहुत अच्छे से सिनेरियो यहाँ तक समझ में आ गया होगा, ठीक है। बहुत बढ़िया, ये चीज़ आपने समझ ली, ये चीज़ आपने समझ ली। अब फिर से वही वाली बात, फिर से वही वाली बात, सीधी बात करेंगे, बकवास नहीं करेंगे, सीधी सीधी सी बात करूँगा कि भाई Genius Classes, Genius Classes को वन टेन हंड्रेड थाउजेंड टेन लाख, एक लाख रुपए की ज़रूरत थी, तो एक लाख रुपए की अगर Genius Classes को ज़रूरत थी तो उसने, Genius Classes ने अपने दस हज़ार शेयर्स मार्केट में उतार दिए, मार्केट पे उतार दिए। और जैसे ही उसने मार्केट में उतारे तो मैंने पर शेयर का कॉस्ट जो है, कॉस्ट जो है वो कितना रखा भाई, बहुत ही नकली सा अमाउंट रखा, दस रुपये। और ये जो मैंने कॉस्ट रखा ना, that is my face value. अब एक बंदा है, मान के चलो नितिन है। अब इस नितिन ने देखा यार Genius Classes तो भाई बहुत बढ़िया है, आज से दस साल बाद ये क्या पता और अच्छा हो जाए। तो नितिन ने क्या करा, नितिन ने भाई पचास शेयर खरीद लिए। क्या कर लिया नितिन ने, पचास शेयर्स खरीद लिए। तो नितिन ने जो शेयर्स मेरे खरीदे है ना, नितिन ने जो मेरे शेयर्स खरीदे, Genius Classes के शेयर खरीदे, तो नितिन ने कुछ इन्वेस्टमेंट करी। क्या करी, कुछ इन्वेस्टमेंट करी। और नितिन ने क्या इन्वेस्टमेंट करी, नितिन ने क्या इन्वेस्टमेंट करी, कितना पैसा लगाया भाई, कितने शेयर खरीदे, पचास शेयर इंटू, और एक शेयर की वैल्यू क्या थी, एक शेयर की कॉस्ट क्या थी, दस रुपये। तो नितिन ने कितने रुपए का इन्वेस्टमेंट कर लिया मेरे प्यारे बच्चों, पाँच सौ रुपये का। मतलब जो पचास है that is number of share into N क्या है मेरी फेस वैल्यू, ये जो टेन है ये मेरी फेस वैल्यू है, और number of share into face value. तो इन्वेस्टमेंट का जो फॉर्मूला हो जाता है, अब सर आपने बोला कि नितिन ने कितने शेयर खरीद लिए, तो इन्वेस्टमेंट, तो जितने शेयर खरीदे उतना उसका इन्वेस्टमेंट। तो इन्वेस्टमेंट का जो फॉर्मूला होगा वो होगा number of share, number of share, number of share into, into face value, है ना। या फिर आप बोल सकते हो, या फिर आप बोल सकते हो, या आप बोल सकते हो उसका नॉमिनल वैल्यू या फिर मार्केट वैल्यू, कि उसकी मार्केट वैल्यू कितनी है। फेस वैल्यू की जगह आप इसको मार्केट वैल्यू करें, है ना। मार्केट वैल्यू कितनी उसकी मार्केट, अब मार्केट में तो उतर गया ना ये, उस टाइम फेस वैल्यू होता है, बट जब जैसे ही ये मार्केट में उतर गया तो ये मार्केट वैल्यू होगी उसकी, ठीक है। तो इन्वेस्टमेंट कितनी है, number of shares into market value, market value of one share. तो यहाँ तक मेरे ख्याल से क्लियर हो गया होगा, ठीक है, बहुत बढ़िया, यहाँ तक मेरे को समझ में आ गया सर, बहुत बढ़िया से समझ में आया। अच्छा सर डिविडेंड, शेयर्स तो आपने बता दिया, पर सर डिविडेंड क्या चीज़ है? डिविडेंड सर ये डिविडेंड क्या चीज़ है? अब देखो, मान के चलो, मान के चलो कंपनी ने शेयर्स डाले और एक साल में कंपनी को बहुत प्रॉफिट हुआ। क्या बोला मैंने कि भाई Genius Classes ने शेयर्स स्टॉक मार्केट में डाले और यहाँ से Genius Classes को बहुत फायदा हुआ, तो इसके मान के चलो बहुत सारे शेयर होल्डर्स रहे होंगे। तो इतने सारे शेयर होल्डर्स जब इसके थे और कंपनी को भाई बहुत फायदा हुआ, तो कंपनी ने क्या करा, कंपनी ने अपना जो फायदा था, जो अपना इन्होंने प्रॉफिट कमाया था, उस प्रॉफिट को इन सारे शेयर होल्डर्स को कुछ अमाउंट में दे दिया। अब वो अमाउंट क्या है, अब वो रेट क्या है, वो रेट डिसाइड करते हैं कंपनी के ओनर्स। ठीक है, मान के चलो कंपनी के ओनर ने बोला भाई इस साल ना मैं अपने, अपने शेयर होल्डर्स को ना पाँच परसेंट का डिविडेंड दूँगा। कितने परसेंट का डिविडेंड दूँगा सर? पाँच परसेंट का डिविडेंड दूँगा। मतलब, मतलब, मतलब क्या होता है सर इसका, मतलब क्या होता है सर इसका, इसका मतलब क्या होता है वो मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले डिविडेंड का फॉर्मूला लिखते हैं। डिविडेंड, डिविडेंड होता है सर एन, एन बोले तो number of share, number of share into rate of dividend into face value. बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत खतरनाक चीज। तो डिविडेंड क्या होगा sir? Number of share into rate of dividend into face value. मतलब फेस वैल्यू पे ही वो जो कंपनी का मालिक है वो अपना जो भी प्रॉफिट कमाया वो अपने शेयर होल्डर्स को देता है। मान के चलो वो जो कंपनी का जो मालिक है उसने पाँच परसेंट का जो डिविडेंड रखा, मान के चलो पाँच परसेंट उसने रख दिया, तो यहाँ पे उस नितिन को, उस नितिन को एक साल में कितना परसेंट डिविडेंड मिलेगा वो हम देख लेते हैं। ठीक है, तो नंबर ऑफ शेयर, नितिन ने नंबर ऑफ शेयर खरीदे थे, dividend equals to number of share कितने खरीदे थे नितिन ने, पचास के थे, पचास इंटू रेट ऑफ डिविडेंड मिल रहा है पाँच परसेंट का, इंटू फेस वैल्यू थी टेन, तो फाइव अपॉन हंड्रेड। ठीक है, एक जीरो से एक जीरो, एक जीरो से एक जीरो, तो नितिन को यहाँ पे पच्चीस रुपये का फायदा हो रहा है। मतलब हर साल, मतलब जो शेयर्स है वो तो उसके हैं ही हैं, बट उसको एक्स्ट्रा पच्चीस रुपये भी मिलेगा। समझ पा रहे हो? मतलब ये जो है ना, ये कंपनी जो है ना, कंपनी का जो प्रॉफिट है ना, उस प्रॉफिट का शेयर है ये डिविडेंड। समझ में आ रहा है? प्रॉफिट जो कंपनी ने प्रॉफिट कमाया ना अपने शेयर होल्डर से, जो आप लोगों ने इतनी मेहनत करी, तो वो आपका मेहनत वो खुद नहीं खाते हैं, वो आपको भी देते हैं। तो देखा होगा आपने बहुत सारे, आप ग्रो ऐप में जाना, आप आपके पापा या फिर आपकी मम्मी यूज़ करती होंगी, शेयर्स पे पैसा लगाते होंगे, तो आप देखना किसी भी कंपनी में जाना, वहाँ पे आपको दिखेगा कि यहाँ पे कौन सी कंपनी कितना डिविडेंड देती है। ठीक है, तो ये चीज़ आप ज़रूर देखें और मुझे कमेंट सेक्शन में बताएँ कि आपने देखा कि नहीं देखा। ठीक है, तो मेरे ख्याल से यहाँ तक तो आप समझ गए होंगे। ठीक है, तो अब, अब सीधे वापस आ जाते हैं share and dividends में। तो सबसे पहले शेयर्स क्या होता है, आप देखिए शेयर क्या होता है, एक total capital of a company is divided into small units of a fixed amount and each unit is called shares. बिल्कुल सही बात, मैंने जैसे क्या बोला कि भाई Genius Classes की कंपनी थी और उसको एक लाख रुपए की ज़रूरत थी, तो उसने क्या किया, अपने टेन थाउजेंड शेयर्स मार्केट पे उतार दिए। ठीक है, और मार्केट में जैसे ही उसने शेयर्स उतारे, उसका वैल्यू उन्होंने, फेस वैल्यू उन्होंने दस रुपये रख दिया, और जिन जिन लोगों ने उसको खरीदा उसको क्या बोला गया, शेयर होल्डर्स। ठीक है, and share capital is divided into shares and the owners of which is known as the members और शेयर होल्डर्स। तो जिन जिन्होंने खरीदा वो क्या कहलाए गए, शेयर होल्डर्स। अच्छा, डिविडेंड क्या होता है? Dividend is a distribution of a portion of company's total profit. तो कंपनी ने कितना टोटल प्रॉफिट कमाया है उसका class of its share holders which is decided by the board of directors of the company. तो कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स डिसाइड करते हैं कि अपने शेयर होल्डर्स को वो कितना परसेंट देंगे। जैसे कि अभी नितिन को पाँच परसेंट मिला था Genius Classes से। बहुत बढ़िया, आगे आते हैं, वही चीज़ नॉमिनल वैल्यू और फेस वैल्यू और पार वैल्यू क्या होती है। A face value is a price of a share at a time it is issued, है ना। जब कंपनी ने इशू किया था तो Genius Classes का मैंने आपको बताया था कि दस रुपये उसका फेस वैल्यू रखा गया था। फेस वैल्यू कितना रुपये रखा गया था, दस रुपये। ठीक है, and it does not change over time, ये फिक्स्ड रहता है, मैंने आपको बताया था इट इज़ फिक्स्ड, ये कभी चेंज नहीं होता। यहाँ तक क्लियर है, बहुत बढ़िया। फिर आते हैं मार्केट वैल्यू। मार्केट वैल्यू क्या होती है? It is a price which is listed in the stock exchange और the price of shares in the market, है ना। तो ये क्या होता है, ये फ्लक्चुएट होती है, ठीक है, कभी बढ़ती है कभी गिरती है। Issues of shares at premium, premium मतलब जब अबव प्रीमियम मतलब अबव पार है, मतलब ये शेयर प्रॉफिट में है, ठीक है। और मैंने आपको ये भी बताया था issues of, issues of shares at discount, जब ये प्रॉफिट लॉस, जब ये, अ, शेयर लॉस पे चल रहा है तो मैं क्या बोलूँगा, एट डिस्काउंट और बिलो पार।
ठीक है, तो ये कुछ फार्मूलाज हैं जो मैंने आपको बताया है। ठीक है, तो यहाँ पे आप फार्मूलेज देख लीजिए, फार्मूलेज बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, ये चीज़, ये सारे बहुत सारे फार्मूलेज है, पर जो मोस्ट इंपॉर्टेंट फार्मूलेज है मैं आप यहाँ पे लिखवा देता हूँ। बहुत सिंपल है, कुछ घबराने वाली ज़रूरत नहीं है। तो मैंने आपको नितिन का एग्जाम्पल दिया था, इन्वेस्टमेंट, कुछ इंपॉर्टेंट फार्मूले जो मैं लिख रहा हूँ। इन्वेस्टमेंट होता है N into market value of one share. अच्छा, that N, that N, that N is, that N is number of share. ठीक है, तो इन्वेस्टमेंट क्या होगा, number of share into market value of one share. ठीक है, सेकंड क्या है हमारा, डिविडेंड। बहुत ही इंपॉर्टेंट है। डिविडेंड का फॉर्मूला होता है भाई N into rate of dividend into, into face value, rate of dividend into face value, simple सी बात। थर्ड है परसेंटेज रिटर्न। भाई परसेंटेज रिटर्न होता है annual income upon investment, annual income upon investment into hundred. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ठीक है, एनुअल इनकम या फिर मैं बोल सकता हूँ एनुअल इनकम, ठीक है, अपॉन इन्वेस्टमेंट इनटू हंड्रेड। अच्छा, आते हैं फोर्थ में। अब आते हैं नंबर ऑफ शेयर्स क्या होते हैं सर, नंबर ऑफ शेयर्स क्या होते हैं सर, नंबर ऑफ शेयर कैसे पता चलेगा कि आपने कितनी इन्वेस्टमेंट की है, आपकी investment upon market value of one share. Simple सी बात है, कितने नंबर ऑफ शेयर खरीदे भाई आपने, है ना। तो जितना आपकी इन्वेस्टमेंट है और upon, a, market value of one share बता दो तो आपके नंबर ऑफ शेयर आ जाएंगे। जैसे कि नितिन का एग्जांपल मैं ले रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है, नितिन का एग्जांपल ले लेता हूँ। तो नितिन की इन्वेस्टमेंट थी पाँच सौ रुपये और एक वे-, एक, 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 अ, एक शेयर की कॉस्ट थी दस रुपये, तो मैं इसको डिवाइड कर दूंगा तो उसने पचास शेयर खरीदे थे, समझ रहे हो। तो ये बहुत ही ज़्यादा ईजी चैप्टर है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। तो जितने भी क्वेश्चंस हैं, अभी हमने अभी इसका पार्ट वन किया है, पार्ट सेकंड पार्ट थ्री आना बाकी है, ठीक है। और धीरे धीरे करके हम सारे चैप्टर्स ख़त्म करने वाले हैं। अभी कल एक बच्चे का कॉल आया था, कह रहा था सर मुझे लोकस लोकी सर करा दो, तो लोकस मैं उस पर सेशन लेकर आने वाला हूँ बहुत जल्दी लोकस पे। तो अगर आपको पसंद आया होगा ये सेशन तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें। और एक और चीज़, आई बटन पे अगर आप क्लिक करेंगे तो इस चैप्टर के सारे क्वेश्चंस, एम एल अग्रवाल के सारे क्वेश्चंस मैंने करा रखे हैं। तो please do like, share and subscribe और YouTube channel, uh, Genius Classes. Thank you so much, bye bye.